मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आज की इस वीडियो में सात सावधानियों के बारे में मैं आपसे चर्चा करने वाला हूं, जो कि जीवित्पुत्रिका के व्रत के समय आपको रखनी चाहिए। आपको ये सात चीजें निश्चित तौर पर ध्यान रखनी चाहिए। जब भी आप जीवित्पुत्रिका का व्रत कर रही हैं तो आपको जरूर ध्यान रहना चाहिए। तो वीडियो में हमारे साथ संपूर्ण जानकारी के लिए बने रहिए। वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय जीमूतवाहन जरूर लिखें। कुछ संशय रह गया हो तो कमेंट बॉक्स आपका है, हमसे जरूर पूछें, मैं उसका उत्तर आपको दूंगा। पुत्र की लंबी आयु, आरोग्य और सुखी जीवन के लिए जीवित्पुत्रिका का व्रत रखा जाता है माओ द्वारा। यह एक प्रकार से पुत्र के प्रति स्नेह है जो कि माएँ समय-समय पर दर्शाते रहती हैं। तो ऐसे में यह व्रत जो है बहुत कठिन है, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का खान पान वर्जित है। इसमें जल तक भी ग्रहण नहीं किया जाता है। जल ग्रहण ना करने के कारण यह व्रत काफी मुश्किल हो जाता है, कठिन हो जाता है। और जिन क्षेत्रों में सप्तमी युक्त अष्टमी के दिन व्रत रखा जाता है और अष्टमी तिथि की समाप्ति के बाद ही व्रत को तोड़ा जाता है, तो ऐसे में दो दिन और एक रात का व्रत हो जाता है, तो उनके लिए तो व्रत और भी ज़्यादा कठिन हो जाता है। तो ऐसे में सावधानियां निश्चित तौर पे आपको बरतनी चाहिए ताकि किसी भी प्रकार के दिक्कत का सामना आपको ना करना पड़े। आप इतने कठिन व्रत को कर रही हैं तो उसका पूरा पूरा फायदा भी आपको मिलना चाहिए। इसके लिए चीज़ों को आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। यह व्रत बहुत कठिन है और इसके नियम भी बहुत कड़े हैं। उन कड़े नियम का पालन आपको निश्चित तौर पे करना चाहिए। सबसे पहले बताना चाहूँगा, जिन महिलाओं को गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हैं, गंभीर रूप से बीमार हैं, कुछ ऐसी बीमारी है जो कि ज़्यादा दिक्कत वाली है, तो उन्हें व्रत करने से बचना चाहिए। भगवान ये कभी नहीं कहते कि आप अपनी जान देकर ही व्रत करें, ऐसा भगवान नहीं कहते। ये व्रत निर्जला व्रत है। आप इस व्रत को करेंगी तो आपकी स्वास्थ्य समस्याएं और बढ़ सकती हैं। आपको अपने डॉक्टर से निश्चित तौर पर सलाह लेनी चाहिए। ऐसे भी मेरा सलाह यही है कि अगर आप गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं तो आपको व्रत नहीं करना चाहिए। ऐसे ही भगवान को प्रणाम करना चाहिए और जीवित्पुत्रिका व्रत का कथा निश्चित तौर पर सुनना चाहिए। दूसरा नियम, व्रत के एक दिन पूर्व ही से ही तामसी भोजन ना करें। प्याज लहसुन मांसाहार का त्याग तो निश्चित तौर पर होना ही चाहिए। किसी प्रकार का तामसी भोजन करते हैं तो उससे क्या होता है, आपका ध्यान बंटता है, ना चाहते हुए भी आपका ध्यान इधर से उधर आ जाता है। तो इसी कारण शास्त्रों में तामसी भोजन को ना करने की सलाह दी जाती है। तीसरा नियम है, इस व्रत में चूंकि जल ग्रहण नहीं किया जाता है तो बहुत सारी महिलाएं जो होती है वो डिहाइड्रेशन का यानी कि जल की कमी का शरीर में शिकार हो जाती हैं। तो ऐसे में आपको ज़्यादा धूप में घूमने से बचना चाहिए। धूप में जाने से और भी ज़्यादा पानी की कमी आपके शरीर में हो सकती है और आप इससे बीमार पड़ सकती हैं और आपको डॉक्टर के यहाँ जाना पड़ सकता है। किन्हीं किन्हीं महिलाओं को पानी चढ़ाने तक की भी नौबत आ जाती है। तो ऐसे में आपका व्रत टूट जाएगा। आप नहीं चाहेंगे कभी भी कि आपका व्रत टूटे, तो आपको ज़्यादा धूप में जाने से बचना चाहिए, ज़्यादा भारी काम करने से बचना चाहिए ताकि डिहाइड्रेशन ना हो जाए। अपने शरीर को शीतल रखने का प्रयास करें, ठंडी जगह में रहें। शरीर ठंडा रहेगा तभी पानी की कमी को आप सहन कर पाएंगे और आपका भी ध्यान भक्ति में लग पाएगा। अगर आप ही शारीरिक समस्या से ग्रसित हो जाएंगे तो आपका ध्यान भक्ति से हटकर अपने शरीर पे चला जाएगा। पांचवा नियम, इस व्रत में भूल कर भी कामकाज ना करें। ज़्यादा कामकाज करने से आप स्वास्थ्य संबंधी समस्या का सामना करना पड़ सकता है आपको, तो ऐसा करने से बचें। छठा नियम, संयम का दूसरा नाम ही व्रत है। व्रत का अर्थ ही होता है संयम, यानी कि आप एक नियम में बंधे हुए हैं। व्रत के दौरान मन, वचन और कर्म की शुद्धता आवश्यक है। मन और शरीर को संयमित रखने की आवश्यकता है। आपको मैंने हिंट दे दिया है, आप बाकी चीजें खुद ही समझ सकती हैं। सातवीं चीज है, व्रत के समय दूसरों को अपशब्द या गाली देने से बचना चाहिए, किन्हीं से लड़ाई झगड़े करने से बचना चाहिए, किन्हीं और के मन में कोई बात तकलीफ देने वाली बात हो वो बात कहने से बचना चाहिए। इससे व्रत निष्फल हो जाता है, आप मेहनत भी कर रही हैं और आपको इसका फल नहीं मिलेगा, तो ऐसा करने से बचना चाहिए। आठवीं और सबसे महत्वपूर्ण बात, गर्भवती महिलाओं को यह व्रत नहीं रखना चाहिए। उनके लिए यह व्रत काफी खतरनाक साबित हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें जल भी ग्रहण नहीं किया जाता है और आपके पेट में एक जीवन पल रहा है, तो ऐसे में आपको कोई भी हक नहीं है कि उन्हें आप नुकसान पहुंचाएं और हमारे शास्त्र भी इस बात की अनुमति आपको नहीं देते हैं। तो गर्भवती महिलाओं को यह व्रत करने से बिल्कुल बचना चाहिए। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको 8 चीजें बताई जो कि आप निश्चित तौर पे ध्यान रखेंगे और इस व्रत का अच्छे से करिए ताकि इस व्रत का पूरा का पूरा फल आपको मिल पाए। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।